सभी आरबीएसई 10th board वाले स्टूडेंट्स को हमारी टीम की ओर से wish you all the best, do your best, और जितने भी अपकमिंग एग्जाम्स होंगे उनके लिए आप सभी को हमारी टीम की ओर से wish you all the best. आपके board exams जो हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं, कमेंस हो चुके हैं 16 से, यानी कि आज ही से। और आज आपका जो बोर्ड का एग्जाम था वो इंग्लिश का एग्जाम था। देन इसके बाद 21 मार्च को जो है आपका किसका एग्जाम होगा, hindi का एग्जाम है। और देन इसके बाद आपका सामाजिक विज्ञान 25 मार्च को होगा, देन विज्ञान का होगा, और देन फिर गणित का एग्जाम है आपका। तो जितना भी आपने साल भर पढ़ा है, जिस किसी भी टीचर से पढ़ा है, वो ये जो टाइम होता है यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस शो करना होता है, अपने आप को दिखाना होता है। और 3 घंटे 15 मिनट आपको मिलते हैं अपने आप को शो करने के, अपने आप को दिखाने के। तो इन 3 घंटे 15 मिनट में जो स्टूडेंट्स हाइपर नहीं होता है, बहुत कूल माइंड होकर जितना भी पढ़ा है उसको वहां पर जाकर एक्सप्रेस करता है, उन बच्चों के अच्छे नंबर आते हैं। और वहां जाकर कुछ बच्चे होते हैं कि एग्जाम को देखकर टेंशन में आ जाते हैं, हाइपर हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में उनका स्वाभाविकता ऐसा होता है कि एग्जाम बिगड़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो कूल रहें, एग्जाम प्रेशर को कम फील करें। यहां पर हम डिस्कशन करेंगे योजना के बारे में कि प्रश्न पत्र की योजना किस तरीके की होगी जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं उनके लिए। योजना मतलब कि प्लानिंग क्या होगी, किस चैप्टर से कितने अंक आने, कितने अंक का क्वेश्चन आने वाला है, कितने नंबर का क्वेश्चन आने वाला है, कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, उन सभी को हम यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं। अच्छा, जो अब आपका एग्जाम होगा वो एग्जाम अब hindi का है। मैं यहाँ पर साइंस के बारे में देखूंगा कि साइंस का जितना भी ब्लूप्रिंट है वो आपको मैं यहाँ पर बताऊंगा। पूर्णांक आपके कितने हैं, पूर्णांक आपके 80 नंबर का आपका यहाँ पर questionpaper होगा, 80 नंबर का होगा। और इसमें जो है वो आपको टाइमिंग मिलेगा 3 घंटे 15 मिनट, यानी कि जो आपका एग्जाम स्टार्ट होगा वो कब होगा, 8:30 टू 11:45, 3 घंटे 15 मिनट आपको यहां पर मिलने वाला है। इन 3 घंटे 15 मिनट में आपको जितनी भी परफॉर्मेंस करनी है वो यहां इसी टाइमिंग में करनी है। तो जिनका आज जो इंग्लिश का एग्जाम था, अगर मान लीजिए बिगड़ गया है तो घबराए नहीं, आगे के जितने भी एग्जाम से आगे के जितने भी जो पेपर हैं उन पर फोकस करें ताकि आपके आगे के पेपर जो हैं वो बिगड़े नहीं। और जिनका अच्छा हुआ है वो भी ज्यादा हाइपर ना हो जाए ताकि आगे के जो एग्जाम्स हैं मान लीजिए नहीं पढ़े तो उस कंडीशन में आपका जो ओवरऑल मार्क्स है वो घट सकते हैं, कम हो सकते हैं। इसलिए आप आराम से कूल होकर आगे के एग्जाम्स भी दें। अच्छा, यहां पर उद्देश्य अंक भार कैसा होगा, ज्ञान संबंधी जितने भी क्वेश्चन होंगे यानी कि नॉलेज बेस्ड जितने भी अंक भार होगा आपका वो कितना होगा, 17 नंबर का नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। अंडरस्टैंडिंग अवबोध संबंधी, अंडरस्टैंडिंग संबंधी जो आपके अंक भार होगा वो कितने नंबर का आएगा, 19 नंबर का आपके यहां पर आएगा। और अभिव्यक्ति यानी कि एक्सप्रेशन संबंधी जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो उनका अंक भार आपके यहां पर कितने का होगा, 29 नंबर का होगा। मौलिकता यानी कि ओरिजिनलिटी बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो कितने होंगे आपके, 15 नंबर का यहां पर आपके ओरिजिनलिटी बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे। तो ये बनते हैं आपके टोटल 80 नंबर का। अब हम यहां बात करते हैं कि आपका जो अंक भार है यानी कि किस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं आपके एग्जाम में आने वाले हैं। कुछ क्वेश्चंस आपके वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन आएंगे, कुछ लघुरात्मक क्वेश्चन आएंगे, कुछ अति लघुरात्मक क्वेश्चन आएंगे और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न और निबंधात्मक प्रश्न आपके आने वाले हैं।
अच्छा, जो आपके, मैं यहाँ पर जो बात कर रहा हूं ये किसकी बात कर रहा हूं, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूं हिं-, hindi की, ठीक है, जो कि आपका 21 मार्च को एग्जाम होगा hindi की, उसकी बात कर रहा हूं मैं। तो यहां पर आपके hindi में किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, आपके hindi में जो वस्तुनिष्ठ बेस्ड क्वेश्चन है यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे वो कितने, प्रश्नों की संख्या 18 होगी और प्रत्येक प्रश्न जो है आपका 1 नंबर का होगा और टोटल जो प्रतिशत है इससे आपको कोई लेना देना नहीं है प्रतिशत। और यहां पर इतना ये टेंटेटिव होता है यानी कि संभवतया ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, ऐसा नहीं है कि यही पैटर्न फॉलो होगा। ब्लूप्रिंट का मतलब होता है कि टेंटेटिव आपको बताया जाता है कि शायद इस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे आपके। तो वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप 18 क्वेश्चंस आएंगे। अति लघुरात्मक यानी कि बिल्कुल वन वन लाइनर वाले क्वेश्चंस होंगे। वन लाइनर वाले आपके कितने क्वेश्चन होंगे, प्रश्नों की संख्या आपके 12 होगी और प्रत्येक जो प्रश्न है उसको आपका एक अंक आपको दिया जाएगा अगर आप सही कर देते हैं तो। गलत कर देते हैं तो यहां पर किसी भी तरीके का अंक आपके कटने वाला नहीं है, बस आपको वो नंबर नहीं मिलेंगे। कुल प्रतिशत कितना होगा, मतलब टोटल का बारह प्र-, अ, पंद्रह प्रतिशत, प्रतिशत यहां पर होगा आपके। लघुरात्मक क्वेश्चन कितने आने, अति लघुरात्मक, लघु, अति लघुरात्मक तो वन लाइनर हो गए, लघुरात्मक में तो शॉर्ट यानी कि तीन, दो से तीन लाइन या तीन से चार लाइन में आपको वो क्वेश्चंस लिखने हैं। तो यहां पर 13 ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जिनके आपका आंसर जो है वो लघुरात्मक में करना है। दीर्घ उत्तरीय यानी कि बड़े प्रश्न जो होंगे वो डिसाइडेड नहीं है यहां पर कि कितने क्वेश्चंस आएंगे। और न-, निबंधात्मक जो है आपके वो 4 और 3 यानी कि ये 4 और 3 में से यहां पर लघुरात्मक जो है आपके 4 दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन जो है आपके 4 आएंगे और उनका जो अंक होगा वो अंक होंगे आपके 3 नंबर का एक क्वेश्चन होगा। निबंधात्मक जो है वो निबंधात्मक आपके 3 क्वेश्चन आएंगे और उनके जो अंक भार होगा वो अंक भार आपके 4 नंबर का होगा। इस तरीके का आपका एग्जाम पैटर्न होगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है आपके कितने होंगे, 50, 50 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं hindi में। और hindi में 50 क्वेश्चन में आपका syllabus क्या होगा, syllabus में जैसे आप यहां पर देख सकते हैं कि किस सेगमेंट से कितने क्वेश्चंस आएंगे। अपठित निबंध, अपठित जो आपने नहीं उसके अपठित उसमें से 10 नंबर 10 अंक का आएगा। निबंध, पत्र, विज्ञापन, एडवर्टीजमेंट वाला, व्याकरण संबंधी और पाठ्य पुस्तक और पाठ्य पुस्तक 2 पुस्तकें हैं। टोटल 80 नंबर का यहां पर आपके एग्जाम होने वाला है hindi का पेपर में। हम यहां पर साइंस के बारे में बात करते हैं कि साइंस में कितना आने वाला है। ये तो hindi का आपका पूरा पैटर्न है, आप जाकर मैंने लिंक में भी इसको दे दिया है, मतलब कि लिंक में इसकी पीडीएफ जो है वो दे दी है, जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। चाहें तो आप यहां पर देख लीजिए कि अपठित, निबंध, पत्र, विज्ञापन, व्याकरण एवं रचना, क्षितिज कृतिका, इसमें से किसमें से कितने कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, लघुरात्मक कितने क्वेश्चंस आएंगे, अति लघुरात्मक किस-, कितने क्वेश्चंस आएंगे, वो सभी ब्लूप्रिंट आपको यहां पर गिवन है। आप जाकर कहां से चेकआउट कर सकते हैं, लिंक में आपको यहां पर पीडीएफ लगा दिया है, जाकर पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं।
यहां पर हम साइंस की बात करेंगे कि साइंस में आपके कितने, ये देखिए यहां पर ये बोर्ड, ये पेपर भी दिया हुआ है आपको, चाहे तो आप यहां से एक एग्जाम देने से पहले एक बार इस पेपर को भी सॉल्व कर सकते हैं, ताकि आपको, आपको पता लग जाएगा कि एग्जाम देने से पहले आपको ओरिजिनलिटी पता लग जाएगी कि आपने जो परफॉर्म किया है, यहां पर जो परफॉर्म करेंगे उससे थोड़ा सा ज्यादा ही परफॉर्मेंस होता है वहां पर। तो एक बार ये जो है मॉक टेस्ट जरूर देकर जाए। हम यहां पर विज्ञान की बात कर लेते हैं कि विज्ञान का एक ये है आपका इंग्लिश का, जो कि आज हो ही चुका था आपका ब्लूप्रिंट ये रहा, रिपोर्टेड कंजक्शन सब कुछ आ चुका है। इंग्लिश का पेपर था जो आज आपका हो चुका है। इस तरीके का ब्लूप्रिंट है ये सारा। मॉक टेस्ट दे सकते हैं आप चाहें तो यहां से, जो अपकमिंग एग्जाम्स के लिए मॉक टेस्ट यहां से पीडीएफ डाउनलोड करके दे सकते हैं। विज्ञान, विज्ञान की बात करते हैं तो विज्ञान का यहां पर भी पूर्णांक उतना ही है आपके, 80 नंबर का ही पेपर होने वाला है। और 80 नंबर के पेपर में यहां पर ये 80 नंबर का ही होने वाला है और वही आपको इसके लिए भी 3 घंटे 15 मिनट ही मिलने वाला है। 3 घंटे 15 मिनट में आपको पूरा परफॉर्मेंस परफॉर्म करना है। वही इसमें भी 33 नंबर का अंक भार होगा नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन का। अवबोध यानी कि आपकी अंडरस्टैंडिंग संबंधी क्वेश्चंस का अंक भार जो होगा आपका 24 नंबर के होंगे ये। अभिव्यक्ति यानी कि एक्सप्रेशन संबंधी जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपके 11 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे। और मौलिकता यानी कि ओरिजिनलिटी बेस्ड जो क्वेश्चंस होंगे आपके वो कितने आएंगे, 12 क्वेश्चंस आएंगे। और टोटल यहां पर आपके 80 नंबर का पेपर हो जाता है। 80 नंबर का पेपर हो जाता है। उसके बाद हम यहां बात करते हैं कि आपके जो एग्जाम है उसमें क्वेश्चंस वही सेम वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चंस कितने हैं, 18 क्वेश्चंस है। अति लघुरात्मक क्वेश्चन कितने हैं आपके, वही ब-, 15 क्वेश्चन, 12 क्वेश्चन आएंगे अति लघुरात्मक, जिसमें आपको क्या लिखना है, वन लाइनर आंसर है, एक नंबर का क्वेश्चन होगा। लघुरात्मक कितने होंगे, 13, दीर्घ उत्तरीय कितने होंगे, 4, और निबंधात्मक कितने होंगे आपके, 3। यहां पर आपको प्रश्न के प्रति अंक दिया हुआ है कि लघुरात्मक 2 नंबर का होगा, दीर्घात्मक, अ, दीर्घ उत्तरीय जो क्वेश्चंस होंगे वो कितने होंगे, 3 अंक का एक क्वेश्चन होगा आपका। और निबंधात्मक जो है वो एक जो क्वेश्चन होगा वो 4 अंक का होगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके कितने होंगे, 50 क्वेश्चंस होंगे। देन इसके बाद कहां कहां से क्वेश्चन कितने अंक के आने वाले हैं आपके, तो यहां पर आप पूरा देख लीजिए कि कितने कितने अंक के क्वेश्चंस आने वाले हैं आपके। पहला चैप्टर है आपके रासायनिक अभिक्रिया व समीकरण। रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण से आपका जो साइंस का चैप्टर है इससे 5 अंक भार जो है वो आपका 5 होगा। मतलब कि जो सबसे ज्यादा वेटेज यहां पर रख रहे हैं ये 3 रख रहे हैं आपका। एक तो ये 7 नंबर जो वेटेज है वो एक आपका जैव प्रक्रम से है, जैव प्रक्रम वाले से आपका सबसे ज्यादा ये वेटेज रखता है आपका। और एक है आपका प्रकाश परावर्तन एवं व अपवर्तन, ये भी आपका सबसे ज्यादा वेटेज रखता है, 7 नंबर का वेटेज है इसका। और ये दो चैप्टर यानी कि विद्युत और विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव यानी कि फिजिक्स का जो है आपका यहां पर सबसे ज्यादा वेटेज है।
तो फिजिक्स के जितने भी क्वेश्चन हैं, उनको जितने भी चैप्टर हैं, उन सारे चैप्टर को अच्छे से पढ़कर जाए। प्रकाश एवं परावर्तन, विद्युत विद्युत और आप ये विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव और जैव प्रक्रम, ये जो चार टॉपिक है, ये जो चार चैप्टर है, इन चार चैप्टर से आपके सेवन मार्क्स के क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो इन क्वेश्चंस को, इन चैप्टर्स को बहुत अच्छे से पढ़कर जाएं, क्योंकि ये जो है वो सेवन नंबर के हैं। बाकी जो सिक्स नंबर के क्वेश्चन है, एक तो जीव जनन जैसे कैसे, कैसे करते हैं, ये सिक्स नंबर के इसमें से क्वेश्चंस आने वाले हैं आपके। नियंत्रण व समन्वय जो है इसमें से आपके सिक्स नंबर के क्वेश्चंस आने वाले हैं। अच्छा, जो प्राकृतिक संसाधनों का वर्गीकरण है इसमें से आपके एक नंबर का क्वेश्चन आएगा। तो अगर मान लीजिए कि जिन बच्चों का सब कुछ है, जो उन्होंने सब कुछ पढ़ लिया है, उनको तो सब कुछ पढ़ना ही है। पर मान लीजिए कि अगर ऐसा होता है कि कुछ बच्चों की प्रिपरेशन उस लेवल की नहीं है, तो उस कंडीशन में इसको छोड़ भी दे तो चलेगा, पर हाँ इन चैप्टर्स को आप बिल्कुल ना छोड़े। ये जो चैप्टर्स हैं, यानी कि जैव प्रक्रम वाला, विद्युत प्रकाश व अपवर्तन वाला, विद्युत वाला, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव वाले, इन चैप्टर्स को आपको पढ़ना ही है, क्योंकि इसमें से सबसे ज्यादा आपके मार्क्स आने वाले हैं। इन चैप्टर को अगर छोड़ भी दे तो चलेगा, बट हाँ जिनको मार्क्स गेन करना है उनके लिए तो ये भी इंपॉर्टेंट है, एक एक नंबर इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके का आपका एग्जाम पैटर्न होगा, इस तरीके के अंक भार होंगे, और साथ में आपके आगे का जो ब्लूप्रिंट होगा, यानी कि किस चैप्टर से कितने अति लघुरात्मक आएंगे, कितने लघुरात्मक आएंगे। जैसे कि मान लीजिए मैं बात कर रहा था कौन से वाला, प्रकाश परावर्तन व अपवर्तन वाला। तो प्रकाश परावर्तन व अपवर्तन वाला जो चैप्टर है उसमें से सात नंबर के क्वेश्चन आएंगे। अब सात नंबर के क्वेश्चन को डिवाइड कैसे किया गया है ये देखते हैं। तो इसमें से एक लघुरात्मक जो क्वेश्चन है, लघु उत्तरात्मक जो क्वेश्चन है, इससे एक लघु उत्तरात्मक क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, ठीक। लघु दीर्घात्मक इसमें से क्वेश्चन नहीं आएगा, निबंधात्मक इसमें से क्वेश्चन नहीं आएगा, इसमें से वस्तुनिष्ठ यानी कि एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा ये, और एक दीर्घात्मक भी क्वेश्चन आएगा जो कि दो नंबर का होगा, और यहां पर दीर्घात्मक ये वाला दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन एक और आएगा जो कि ये होगा। तो टोटल नंबर हो गए आपके टू, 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 सिक्स और एक ये सेवन, सेवन नंबर के यहां से आपके इस तरीके से ब्लूप्रिंट होगा। तो आप लिंक में जाकर इस पीडीएफ को डाउनलोड कर ले ताकि आपको यहां से पीडीएफ पता लग जाए, आपको पता लग जाए कि किस नंबर से कितने क्वेश्चंस आएंगे और कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे, लघु उत्तरात्मक आएंगे, दीर्घ उत्तरीय आएंगे, वस्तुनिष्ठ कितने क्वेश्चन आएंगे किस चैप्टर से। तीन चैप्टर को तो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, विद्युत, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव और कौन सा वाला आपको प्रकाश परावर्तन व अपवर्तन और जैव प्रक्रम, ये वाले तीन चैप्टर तो आपको, चार चैप्टर तो आपको अच्छे से करके जाने हैं। बाकी जिनसे, जिन, जिन चैप्टर से छह छह नंबर के क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, अंक बार छह छह नंबर का होगा, वो भी आपको इसके बाद देखना है। जैसे कि मान लीजिए अल्म, अम्ल व क्षारक, अम्ल क्षारक व लवण, इस चैप्टर से भी आपका छह नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। इस चैप्टर से यानी कि कार्बन एवं इसके यौगिक, इससे भी आपके छह नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। नियंत्रण व समन्वय, इससे भी आपका छह नंबर का क्वेश्चन आएगा। जीव जनन कैसे करते हैं, इससे भी आपका छह नंबर का क्वेश्चन आएगा। तो ये चैप्टर, इन सात वाले जो चैप्टर है वो कंप्लीट होने के बाद आप छह छह नंबर वाले जितने भी चैप्टर हैं उनको कवर करें। इस तरीके से आपकी अगर एग्जाम स्ट्रेटजी होगी तो डेफिनेटली आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। अच्छे मार्क्स आने से आपको कोई नहीं रोक सकता। जो भी स्टूडेंट जिनकी अच्छे से प्रिपरेशन हो चुकी है वो तो यही पैटर्न फॉलो करें, और जिनकी मान लीजिए कि अच्छे से exam preparation नहीं हुई है, syllabus अभी तक पूरा कवर नहीं हुआ है, तो उन बच्चों के लिए तो मेरा पर्सनली सजेशन ये है कि ये जो चैप्टर्स है उनको तो पढ़े ही पढ़े, ताकि आपके अच्छे से मार्क्स गेन हो जाए। हाँ, वो बच्चे ये छोड़ सकते हैं, जैसे कि फोर्थ नंबर, टू नंबर का इससे आ रहा है क्वेश्चन कौन सा है, हमारा पर्यावरण। अब हमारे पर्यावरण से ज्यादा टाइम वेस्ट ना करके इसको अच्छे से लिख भी सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं हमारे पर्यावरण को, और आएगा इससे दो नंबर का क्वेश्चन। तो आप पूरी एनर्जी अगर इस चैप्टर में लगा देंगे और आने वाला दो नंबर का क्वेश्चन है, तो पूरी एनर्जी आप इस चैप्टर में ना लगा के ऐसे चैप्टर्स में लगाए जहां पर आपके सबसे ज्यादा मैक्सिमम मार्क्स के क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो उन बच्चों के लिए ये बेनिफिशियल होगा। और आपके लिए यहाँ पे ब्लूप्रिंट भी दिया हुआ है कि इस सारे ब्लूप्रिंट को भी आप यहाँ से एक बार डाउनलोड कर लें, डाउनलोड करके पढ़ लें। रासायनिक अभिक्रिया, समीकरण, लघुरात्मक क्वेश्चन, इससे वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन कितने आने वाले हैं, वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन इसमें से यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन है वो एक क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव टाइप आएगा। अति लघुरात्मक यानी वन लाइनर वाले क्वेश्चन एक आएंगे। दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आएगा, तीन नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। ये सारे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर भी दिए हुए हैं कि एक क्वेश्चन आएगा और डेफिनेटली आएगा। और यहाँ पर इसके अलावा बस, तो ये कितना हो गया, तीन, चार और पांच, पांच नंबर का इसमें से आपके पहले वाला जो रासायनिक अभिक्रिया वो समीकरण है, इसमें से क्वेश्चन आएंगे। अम्ल, क्षारक व लवण का मैंने बता ही दिया। धातु व अधातु, धातु व अधातु से लघु उत्तरात्मक क्वेश्चन यानी कि एक बड़ा दो, दो नंबर का क्वेश्चन है, एक आएगा जो कि इसमें दिया हुआ है आपको। और वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप एक क्वेश्चन आएगा, अति लघुरात्मक क्वेश्चन यानी कि वन लाइनर वाला एक क्वेश्चन आएगा, और आपका ये हो गया इसमें से पैटर्न यानी कि टोटल नंबर हो गया आपके चार, इसमें से चार नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। चार नंबर का टोटल अंक भार इस चैप्टर का चार नंबर का है। कार्बन एवं इसके यौगिक, कार्बन एवं इसके यौगिक के बारे में आपको यहां पर दिया हुआ है कि कितने क्वेश्चंस, कितने एग्जाम्स, कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे कार्बन एवं इसके यौगिक। दो नंबर का एक अति लघुरात्मक लघु उत्तरात्मक क्वेश्चन आएगा और एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन आएगा। उत्तर अति लघुरात्मक एक और क्वेश्चन आएगा और लघु उत्तरात्मक एक और दो नंबर का आएगा। तो यहां पर टोटल नंबर हो गया दो और एक तीन और एक तीन और एक चार, छह नंबर का इसमें से क्वेश्चंस आएंगे आपके। तो ये आपका ब्लूप्रिंट होता है ताकि आपकी मैपिंग हो जाए, दिमाग में बैठ जाए कि इस तरीके से अपन को syllabus जो है वो कवर करना है, और इस तरीके से आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं 10th board exam में। और बाकी तो जीवन है, तो अगर मान लीजिए कि सपोज दैट आपका गलत भी हो जाता है तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आगे के जितने भी जो अपकमिंग एग्जाम्स होंगे, अपकमिंग जो रिमेनिंग, अ, पेपर होंगे, उन पर आप फोकस करें। मान लीजिए आपका इंग्लिश का पेपर बिगड़ गया है तो उस कंडीशन में hindi का, साइंस का, सामाजिक विज्ञान का यानी कि सोशल साइंस का, इनके पेपर को बिगाड़े नहीं, उन पर फोकस करें और अच्छे से अपनी परफॉर्मेंस करके आए। जो भी आपको साल भर किसी भी टीचर द्वारा पढ़ाया गया होगा, किसी भी टीचर ने जो पढ़ाया होगा, अपना बेस्ट दिया होगा, तो जो अपना बेस्ट दिया है, आपका टाइम है, अब आपको बेस्ट करके आना है। So again wish you all the best. आप सभी को हमारी टीम की तरफ से डू योर बेस्ट, अपना बेस्ट करके आए।